हेलो फ्रेंट्स कैसे आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो आज मैं आपको बताऊंगे कि तिल और मावे की बर्फी किस तरह और कैसी बनाए जाती है जो सिर्फ तीन चीजों से बनकर तयार होगी और सर्दियों के टाइम में इसे बना कर खाने में स्वाधी अलग रहता है त तो उसके लिए मैंने लिये हुए 250 ग्राम तिल ये मैंने मावा लिया हुआ है और ये मैंने 250 ग्राम गुड लिया हुआ है मीठा आप अपने कोडिंग डाल सकते हैं सबसे पहले हम अपने तिल को के लिए मैं लूँगी एक कढ़ाई और अपने तिल को कढ़ाई में डाल टोन तो आपको इसे ये लो फ्लेम पर इसे भूलनेड़ एब दरला है तो वारून ders आप भूलेड़ों में अब लिए आपकोई से लो फूल उपहेश दोंगे और जो तक हमारे तेल अच्छे से ठंडे हो जाते हैं क्योंकि आपको अपने तिल गरम भी नहीं ग्रेंड कर ले हैं इन्हें हलका ठंडा होने के बाद ही ग्रेंड करना है अब हम इसके अंदर डाल देंगे अपना मावा और गुड जो कि मैंने बारिक बार एक काटिया था और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इन्हें अच्छी से मेल्ट करके अपने मावे को तियार कर लूँगी तो देखे फ्रेंट्स मैंने गुड़ और अपने मावे को अच्छी से मिक्स कर लिया है आप देख सकते हूँ आपको इसे जब तक खिलाना है तब ज़के है थुड़ा टाइट नहीं हो जाता और फ्रेंट्स आपको इक वाद का खास दियान रखना है कि आपको इसे चलाती रहना है वरना ये नीचे की तरफ लग जाता है तो देखे फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मेरा मावा और भूड़ थोड़ा टाइट हो चुका है और फ्रेंट्स अब मैं इसमें डालूँगी अपने तिल जो की मैंने मिक्सी में ग्रैंज कर लिए है आप देख सकते हूँ और इसे अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लूँगे इसे अच्छे से हिला लूँगे ताकि हमारा तिल और खोवा और अच्छे से मिल्स हो जाए आप तिल को विल्कुल बार एक पीश जरूर लें तो देखे फ्रेंट्स हमारा ये पेस्ट बनकर तयार हो चुका है आप देख सकते हैं ये काफी टाइट हो चुका है बाकी का ये हमारे फ्रेंज के अंदर जाने के बाद हो जाएगा अब मैं इन्हें इसे उतार कर रख देती हूं तो देखे फ्रेंट्स हमेने अलूमीनियू फोईल ले लिया है अब इसे अब हम थोड़ा सा चिकना कर लेंगी इसके लिए इसके ओपर थोड़ा सा घी डाल देंगे और इसे चार तरफ से अच्छे से चिकना बडालेंगी ताकि हमारा जो गुड़ और तिलकम पेश्ट है वह इस पर चिपके नहीं और इसकी थोड़ी सी गानियस के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ी सी तिल डाल लूँग तो देखे अब देखते ही मैंने इस पर हलखेल के तिल डाल दिये हैं और फ्रेंड अब मैं इसके ओपर अपना मावा डाल दूँगे और इस अच्छे से मिक्स कर लूँगी तो देखे अब मैं इसे अच्छे से फैला लूँगी तो देखे फ्रेंस आप देख सकते हैं मैंने इसे अपने पूरे अलूमिन्य फोल पर अच्छे से फैला लिया है और अब इसके उपर मैं डालूँगी तो देखे फ्रेंस यह मैंने कुछ ड्राइफुट लिये हैं उसमें मैंने पिस्ता और थोड़ी बादाम यूज किये अब मैं इने थोड़े थोड़ा दबा दूँगी तो देखे फ्रेंस अब मैं इसे धीरे धीरे रोल करूँगी और इसे आप रटाते जाओगी फिर इसे रोल करूँगी तो देखे मैंने इसे इतना रोल कर लिया है और अब मैं इसे पर्सलेती हूँ तो देखे फ्रेंस मैं इसे धीरे धीरे इस तरह रोल कर लूँगी मैंने इसे बहुत ही अच्छे से रोल कर लिया है अब मैं इसमे से बीचमे से कट लगा लूँगी और इसे अब मैं फ्रेज में रख दूँगी तो देखे फ्रेंस मैंने इसी अच्छी से रोल कर दिया है और अब मैं इसी 5-4 मिनिट के लिए फ्रीजर में रख देती हूँ तो देखे फ्रेंस मैंने इसी 10-15 मिनिट के लिए फ्रीजर में रख लिया था और अब मैं इसे खट कर लूँगी आप इसे कोई भी सेप दे सकते हैं तो देखी फैस मैं इसी प्रकार की पिसिस बना लूँगी तो फैस मैं इसकी मोटे पतले इसी प्रकार की पिसिस खट कर लूँगी तो देखें friends मैंने इसकी pieces कट कर ले हैं अब एक piece मैंने से आप सबको उठा कर दिखाऊंगी तो देखें friends आप देख सकते हूं यह दिखने में कितनी अच्छी लग रही हैं अब मैं इसे आपको तोड़कर भी दिखा देती हूं देखें अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें और फ्रेंट्स नोटिफिकेशन बेल जरू दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो का लिंक मिलता रहें तो फ्रेंट्स अगली एक ऐसी ही न्यू रेसिपिक साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्क प्रेंट्स नापको हमारी नापको हमारी नापको हमारी नापको अपको हमारी नापको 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 हमारी